हेलो स्टूडेंट्स, एक बार फिर से आप सभी का वेलकम है आप सभी के पसंदीदा biowithaci चैनल पे। स्टूडेंट्स, पल पल की अपडेट डॉक्टर राम मनोहर लोहिया विश्वविद्यालय की परीक्षा संबंधी और साथ साथ रिजल्ट्स, परीक्षा फॉर्म को लेकर और टाइम टेबल को लेकर जो भी अपडेट्स आती है आपको सबसे पहले हमारे चैनल पर बताया जाता है। स्टूडेंट्स, यहाँ पर एक बड़ी खबर आप सभी छात्र छात्राओं के लिए, जितने भी ऐसे छात्र छात्रा जिनका परीक्षा फॉर्म नहीं भरा रहा था क्योंकि उनका बैक लगा हुआ था, सभी बच्चों को यहाँ पर प्रमोट कर दिया गया है। जी हाँ स्टूडेंट्स, यहाँ पर बड़ी खबर, ब्रेकिंग न्यूज़ है। ऑफिशियली यहाँ पर अधिसूचना जारी हुई है, लेकिन ये अधिसूचना पूरी है क्या है और इसमें किन किन बच्चों को यहाँ पर प्रमोट कर दिया गया है, अभी अभी यहाँ पर ऑफिशियली अपडेट आ चुकी है। मैं पढ़कर आप सभी को बताने जा रहा हूँ, बात को आपको ध्यान से सुनना होगा। उससे पहले अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तुरंत अभी biowithaci चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर ले और साथ साथ चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल पे लाइक भी कर दीजिएगा, वीडियो को कमेंट भी करिएगा। तो स्टूडेंट चलिए सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ क्या मामला है यहाँ पर। स्टूडेंट्स, ऐसे बहुत सारे बच्चे हैं आप सभी में से, ये बात केवल B A B S C B com के लिए कही जा रही है। जो भी B A B S C B com के बच्चे जिनका फर्स्ट सेमेस्टर या फिर सेकेंड सेमेस्टर में किसी भी पेपर में बैक आ गया था, जिनके मार्कशीट में ए टी के टी लिखा हुआ है, उनकी बात हो रही है स्टूडेंट। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है ए टी के टी, जिनकी मार्कशीट में लिखा हुआ है बी एस सी या बी ए या बी कॉम फर्स्ट सेमेस्टर या सेकेंड सेमेस्टर में, वे बच्चे यहाँ पर थर्ड ईयर में आकर यानी कि फिफ्थ सेमेस्टर में अपना परीक्षा फॉर्म नहीं भर पा रहे हैं, उनका वहाँ पर परीक्षा फॉर्म शो नहीं कर रहा है जब वो ऑप्शन अपना डाल रहे हैं वहाँ पे। तो तो स्टूडेंट्स यहाँ पर बच्चे परेशान थे कि अब हम लोग क्या करेंगे। तो यहाँ पर विश्वविद्यालय के द्वारा बड़ा फैसला लिया गया है। पूरे नोटिफिकेशन को मैं अभी अभी आपके टेलीग्राम चैनल पर डाल दूंगा। biowithaci के टेलीग्राम चैनल की लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गई है। आप टेलीग्राम चैनल से इस पूरी पीडीएफ को डाउनलोड करके पढ़ लीजिएगा। फिलहाल मैं आपको समझा देता हूँ, B A B S C B com first semester या फिर सेकंड सेमेस्टर में जिन बच्चों का किसी भी major, minor, vocational, co curricular किसी भी विषय में बैक लगा था, जिसकी वजह से उनकी मार्कशीट में ए टी के टी लिखा हुआ है, तो ऐसे बच्चों को अब बैक पेपर नहीं देना होगा। उनका पाँचवें सेमेस्टर में जो इस समय फार्म डाला जा रहा है पाँचवें सेमेस्टर का, उसकी बात की जा रही है, यानी थर्ड ईयर यानी पाँचवें सेमेस्टर में परीक्षा फॉर्म नहीं भरा पा रहा था, उन बच्चों को विश्वविद्यालय के द्वारा पास कर दिया गया, उनको प्रमोट कर दिया गया बिना बैक पेपर के, बिना परीक्षा के, और अब उन सभी का जो परीक्षा फॉर्म है वो यहाँ पे भरा जाएगा। स्टूडेंट्स, ये बहुत बड़ी खबर, बहुत बड़ी खुशखबरी उन छात्र छात्राओं के लिए जो किसी वजह से बैक लग गया था और परीक्षा नहीं दे पाए थे या परीक्षा देने के बाद भी फेल हो गए थे और ए टी के टी लगा हुआ था उनका, उन सभी को यहाँ पर विश्वविद्यालय ने पास कर दिया, यानी उनको प्रमोट कर दिया है। और अब उनका जो परीक्षा फॉर्म है 2024 में जो परीक्षा फॉर्म वो फिफ्थ सेमेस्टर का भर रहे हैं उसको वो भर सकते हैं। और ये आगे चलकर जो है, आगे चलकर ऐसे बच्चों को फिर से प्रमोट, यानी दोबारा से ही अगले साल ऐसा प्रमोशन होगा कि नहीं होगा, आगे इसमें लिखा हुआ लास्ट में इसे नज़ीर ना माना जाए, यानी कि ये एक बार फैसला केवल इस बार के लिए लिया गया है, आगे चलकर ऐसा फैसला लिया जाएगा या नहीं लिया जाएगा इसकी कोई गारंटी नहीं है। तो स्टूडेंट्स बहुत बहुत खुशखबरी ऐसे सभी बच्चों का, आपके मन में कोई भी डाउट आ रहा हो इस वीडियो को देखने के बाद, आपको समझ में नहीं आ रहा हो कि मुझे प्रमोट किया गया या फिर नहीं किया गया है, क्या मैं परीक्षा फॉर्म डाल सकता हूँ, मुझे कमेंट करिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, मैं आप सभी के कमेंट का एक एक करके रिप्लाई भी देने का प्रयास करूंगा। वीडियो को लास्ट देखने के लिए थैंक यू.